दीनता को दूर कर उपकार में जो लीन है दीनता को दूर कर उपकार में जो लीन है फूज्य है वो क्योंकि आच्छे कर्म ही को लीन है मेरे सब्दों पर गवर कीजिएगा दीब्यकुल में जन्म से ही लाब कुछ होता नहीं क्या मनों हर फूल में लगुकीट है होता नहीं जो पराए काम आता धन्य है जग में वही द्रभ्य ही को जोड कर कोई सुयस पाता नहीं द्रभ्य ही को जोड कर कोई सुयस पाता नहीं पास जिसके रत्न रासी अनंत और असेस है क्या कभी वह सुरदुनी के सम हुआ सलीलेस है और सलीलेस मन समुद्र समुद्र के पास सारे रत्न होने के बावजूद भी वो गंगा जी की तुलना नहीं कर पाया गंगा जी का अपना एक अलग महत्तो है कि संदेश नहीं मैं यहां स्वर्ग का लाया इस भूतल को ही स्वर्ग बनाने आया तो डाक्तर उमंखन्ना आज गंगा जी की तरह समुद्र के सामने बतलब अपने आपको उसे भी मतलब उनको उज्वल माना जा रहा है मैं चाहता हूं कि डाक्तर साब का यशोगान पुरे विश्वर में इसी तरह से फैलता रहे यह मेरी सुप्कामना है और यह मेरा अशिरवाद है उनके लिए जैहिन जैभारत बहुत भूत धन्यवाद सर यह कासिरवाद जीवर भर आपको आपका याद रहेगा इतनी सोच आपने लगाई होगी बात कहने में मनोर भूत को आपने अच्छे से डिफाइद कर दिया इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद और इस लाइनों के लिए वास्तर में पूरे जीवन के लिए आपक आपके लिए जो कार किया है वह बहुत ही प्रसंसनी है तो जो पराय कामे आता धन्य है जग में वही द्रभ्य ही को जोड कर कोई सुएस पाता नहीं पैसे वाले को यस नहीं प्राप्ट गरते हैं उनका काम ही को पैसा पैसा पाइदा करना लेकिन आपने उससे हट करके प्रकार से समुद्र में तमाम प्रकार के रत्न और रासियां हीरा मोती जवाहरात नहीं कितना अकूद धन संपत्ति उस पर भरी हुई है लेकिन वो तुलना गंगा जी के बराबर नहीं कर सकता जो गंगा जी के अंदर जो शक्ति है तारने कर दो दो शक्ति है तारने